मैं फरहान और आप देख रहे हैं Indian media book. Last time हमने सर्वे किया था Shivajinagar के इलेक्शन के बारे में तेईस तारीख तक का। तेईस तारीख के बाद से अभी तक का सर्वे हो चुका है और रिपोर्ट हमारे हाथ में, और हमारे साथ पैनल के डिस्कशन के लिए Sharyar Khan साहब हैं, महमूद जान साहब हैं, कुरैशी साहब हैं और सादिक भाई हैं। इन सभी से पहले मैं सर्वे का रिपोर्ट पढ़ाऊँगा, उसके बाद उनकी टिप्पणियाँ लूँगा कि उनकी क्या राय है। तो आप सभी लोगों को बता दूं मैं कि हमने जो तेईस तारीख का सर्वे किया था उसमें जो परसेंटेज बीजेपी को मिला था वो पैंतालीस परसेंट था और कांग्रेस बयालीस परसेंट पे थी, S D P I seven percent और जनता दल चार परसेंट। और आ, कल शाम तक का जो सर्वे हमने कंप्लीट किया है उसके हिसाब से थोड़ा सा फर्क है। बीजेपी जो रुझान पहले था उतना ही पे बरकरार है, कांग्रेस का रुझान लोगों का बढ़ा है, वो बयालीस से पैंतालीस पे गया है। तो मतलब कांग्रेस और बीजेपी के बीच में फिफ्टी फिफ्टी नेक नेक का वन टू वन फाइट चल रहा है। एस डी पी आई थोड़ा डिप हुआ है, लोगों का रुझान कम हुआ है और जनता दल जैसे पहले था उसी लेवल पे चल रहा है। और जो लगा, कल मैंने दो तीन लोगों के रोड शो में गए थे, जनता दल के रोड शो में भी था, तो जब लोगों का काफिला आगे निकल जाता है तो रियलिटी जानने के लिए कुछ लोगों से मैंने बात किया, तो लोगों ने ये कहा कि नहीं, कैंडिडेट तो जनता दल का अच्छा है लेकिन उसके पार्टी पे भरोसा नहीं है, इसलिए हम पसंद करने में झिझकते हैं। तो अब जनता का मूड जो है, जनता इतनी बेवकूफ़ नहीं लग रही है आज, समझती है कि किसको वोट देने से फ़ायदा है, किसको वोट देने से नुकसान है। तो ये भी जो रुझान है लास्ट दो तीन दिन में काफ़ी ज़्यादा बदलेगा। तो इसी के ऊपर मैं जानना चाहता हूँ पहले शरिया भाई से, यह रुझान आपने देखा, आप क्या कहते हैं इसके बारे में?
जैसे आपने कहा, Shivajinagar के लोग चालाक, पॉलिटिकली अंडरस्टैंडिंग लोग हैं। ये जो अब चार परसेंट जे डी एस और सेवन परसेंट का ना, ये लोग भी कांग्रेस को ही डालेंगे। नहीं तो उनको मालूम है कि उनके जो ये जो डिस्कशन Shivajinagar में चल रहे हैं, जहाँ पे मैं जाके बात किया हूँ, इनको सबको मालूम है कि वोट बिकने से भारतीय जनता पार्टी पावर में आ जाती।
हम्म
अगर भारतीय जनता पार्टी में आ गई पावर में तो I M A victims को जस्टिस नहीं मिलता, क्योंकि Bharatiya Janata Party is backed by ये एक कांग्रेस के एम एल ए जो उधर जाके हैं, जिसका नाम एलिगेशंस आ रहे हैं, इनोसेंट वो अलग बात है, मैं उन्होंने इनोसेंट या गिल्टी इस पर क्वेश्चन नहीं करता, ये डर है तो जस्टिस को सैबोटेज कर सकते हैं बोल के ये एक शक रहता है।
हम्म जी हम्म
तो अक्लमंद लोग जो Shivajinagar के हैं, इंटेलेक्चुअल्स, इवन लेमैन है, मैं मैं जितना मैं सर्वे किया हूँ, बात किया हूँ, तो ये जो अच्छे हैं, देखिए तनवीर अच्छे ही हैं, एस डी पी का भी ये नहीं, लेकिन इस बार हवा ऐसी है कि तनवीर एंड एस डी पी को भी लोग नज़रअंदाज कर देंगे, करना ही पड़ेगा, नहीं तो बीजेपी को दावत देंगे आप ना, तुमको यही में कोई जस्टिस नहीं मिलेगा।
हम्म जी।
और ये लोग हिंदुस्तान में भी क्या कर रहे हैं, महाराष्ट्र में देखिए आप क्या कर रहे हैं, वो कॉन्स्टिट्यूशन को बर्बाद करके तोड़ मरोड़ के इकोनॉमी भी बिल्कुल बर्बाद हो गई है। ये वक्त है, ये जो पंद्रह Elections हैं इसमें लोगों को लोग सिखाएंगे और सिखाना ही पड़ेगा कि इस तरह की कम्युनल पार्टी को अगर वो हेल्म ऑफ अफेयर्स में लाए तो बात माइनॉरिटीज़ की नहीं है, हिंदुस्तान ही खतरे में है।
अच्छा सर, आप क्या कहते हैं इसके बारे
जी साहब देखिए, कैंडिडेट्स जितने ही वो खड़े हैं, मगर मैं वो कैंडिडेट की मैं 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 अप्रिशिएट करता हूँ, मैं इज्जत भी करता हूँ, मगर उन्होंने अब क्या है, हल्के के लोगों को उनके ब, उनके बारे में सोचना चाहिए उनको भी, क्या मैं खड़ा हूँ, मेरे पैसे मेरे, मैं कितने वोट लूँगा, अगर ये मेरे वोट उधर चले गए तो क्या करेंगे, मेरे वोट से बट रहे हैं ना, समझ के क्या करने का ना।
में? जी।
वोटर्स भी चालाक होशियार हो जाना चाहिए।
कुरैश भाई क्या कहते हैं आप, ये रुझाव देख के क्या बोल रहे हैं? ये एस डी पी I और जनता दल के जो परसेंटेज आ रहे हैं और ज़्यादा होंगे या कम होंगे?
आप जो बोले सही है, अब कम होले का रहा करके मैं एस डी पी को भी जनता दल को गुजारिश करना चाहता हूँ कि मैं पहले भी कह चुका हूँ कि ये इलेक्शन मुसलमान और बीजेपी का है,
हम्म। हम्म।
ये इलेक्शन मुसलमान और बीजेपी का है, और ये इलेक्शन भी ये टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह का और बीजेपी का है। आज टीपू सुल्तान की बेइज्जती हुई है बीजेपी से। आज तुम्हें एसजेपी और जनता दल वोट ले लेंगे तो बीजेपी आने का अंदेशा है, तो नुकसान किसे होता है?
हम्म।
मुसलमान को ही होता है। तो मुसलमान तो पहली क्या पहली बात क्या है तो हज़रत टीपू सुल्तान की जो बेइज्जती आप किधर उसका बदला ले सकते हैं? आज हज़रत टीपू सुल्तान का बदला लेना है तो पूरे मुसलमान एक होना, एक पार्टी को साथ देना। आप तो एसडीपी जीतने की ताकत है तो चलो, है क्या? नहीं है। आप तो कौन से वोट लेते हैं? नौजवानों के वोटा लेते हैं जोश में, वो वोटा से नुकसान जीतने वाली पार्टी जो अच्छी पार्टी जीतने की है उसे नुकसान होता है।
हम्म।
और जनता दल, जनता दल को मैं पहले ही कह चुका हूँ कि तनवीर अहमद हमारे दोस्त भी हैं और हमारे एक अच्छा पछानत के चाहते भी हैं, मगर उनकी पार्टी का जो लीडर है उसकी कोई खड़त है? ज़रा खुद को बोलता हमें बीजेपी को गिरने नहीं देते, कहता देवेगौड़ा। ज़रा खुद को कुमार स्वामी बोलता बीजेपी को गिरने नहीं देते। इनकी कुछ स्ट्रैटेजी है?
हम्म।
कुछ भी नहीं है। इसके वास्ते बेकार वोट फोड़ो को, अल्लाह के वास्ते पूरे एक हो जाओ।
जी।
एक मुसलमान की सीट Shivajinagar में जीतने की सीट है, अगर नहीं ज़रूर से काम आएगी।
क्या लगता है आपकी नसीहत काम आएगी?
गुजारिश कर रहा हूँ मैं, मैं भी उनका भाई हूँ, मैं उनका दुश्मन नहीं।
हम्म हम्म।
जो इन्हों कर को ही धोखा, जो अली बाबा चालीस चोर था, ऐसा इन्हों सत्रह चोरा ने एक ऐसा गलत रवैया अपनाया है कि बीजेपी क्रिमिनल पार्टी को लागे लाने के वास्ते अब इसमें फिर हमें मुसलमानों साथ दिए सका होता है। इसके वास्ते मेहरबानी फरमाकर पूरे एक हो जाइए, एक पार्टी को साथ दीजिए।
सादिक साहब, क्या परसेंटेज आपने देखा और अब क्या बोलते हैं आप?
जी फरहान साहब, मुझे बहुत स्ट्रांगली लग रहा है कि all of us will vote for Congress.
हम्म
इसमें मुझे ये भी लग रहा है कि नॉन मुस्लिम्स भी बीजेपी को वोट नहीं करेंगे।
हम्म
वन रीज़न कि लोगों को बीजेपी बहुत फूल बना रही है, बेवकूफ़ बना रही है फेथ के ऊपर।
हम्म
बट सबको खाने का प्रॉब्लम है, जॉब का प्रॉब्लम है। और एक्चुअली मैं बोल रहा हूँ फरहान साहब, लोग गाली दे रहे हैं बीजेपी को क्योंकि उनके पास पैसे नहीं है, बिजनेस नहीं है, अच्छे अच्छे मार्केट्स बंद हो गए हैं। I am talking about non Muslims.
हम्म
तो वो लोग भी शायद डेफिनेटली आते हैं, अगर नॉट शायद, डेफिनेटली कांग्रेस को ही वोट देंगे। तंग आ चुके हैं फरहान साहब।
हम्म हम्म
जी डी पी देखिए, आज की न्यूज़ है, कल I was watching the thing, Ravish Kumar बहुत फोर पॉइंट फाइव परसेंट आ गई है अभी, फाइव परसेंट था।
जी।
तो we want food, we want jobs, we don't want faith right now, isn't it?
hmm.
तो I think very strongly जब नॉन मुस्लिम्स ही ये सोच रहे हैं तो I think Muslims, Janata Dal हो या एस डी पी आई हो, I think we all, I think we understand right now कि कांग्रेस is the thing. साहब
आपने जो पॉइंट उठाया बहुत सही है कि ये कहीं जात और धर्म को सबको हटाकर देश की तरक्की के तरफ से अगर सोचेंगे तो ये G D P four point five हो गई, फाइव पे इतना हंगामा हो रहा था, कोई मीडिया बात नहीं कर रही है फोर पॉइंट फाइव के आने के बाद।
हम्म हम्म जी, वेरी सैड।
शरीर, अब आप क्या बोलते हैं फाइनल?
फर्स्ट क्वार्टर में फाइव परसेंट थी, वही डिप था,
जी। हम्म
हम्म
पूरा इकोनॉमी का कबाड़ा लग गया था, और अब फोर पॉइंट फाइव हो गई।
हम्म
और ये लोग स्टैटिस्टिक्स को छपाने की कोशिश हर हर जगह से। इनका एक बीजेपी का एक मेन ये है कि सीक्रेट
हम्म
हम्म
एंड डिसीट, धोखा, उसको भी छपाने की, वहाँ नहीं छपाने। और वो फाइनेंस मिनिस्टर लेडी सीतारामन बोलती है कि रिसेशन में नहीं है, सारे इकोनॉमिस्ट बोल रहे हैं कि रिसेशन में है।
हम्म
कोल सेक्टर मार खा गया, इलेक्ट्रिसिटी का सेक्टर मार खा गया, ऑटो में ऑटोमोबाइल सेक्टर मार खा गया, इंफ्रास्ट्रक्चर कंस्ट्रक्शन पूरे बैठ गए हैं फरहान साहब। और कल मनमोहन सिंह साहब जो पहले भी गवर्नर भी थे आर बी आई के और prime minister, honourable prime minister थे, उन्होंने बोले कि एट या नाइन परसेंट जाना था अब तक, अब फोर पॉइंट इससे भी कम नहीं हो सकता।
हम्म हम्म हम्म
आप बोल रहे हैं कि आप रूरल इकोनॉमी जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में आप कैश डालो तभी वो इकोनॉमी उड़ेगी, तो जरा जी डी पी बेटर हो सकता है बोल के। किसी की बात सुनते नहीं ये लोग।
हम्म
मुझे लगता है कि मोदी साहब भी कुछ नहीं करे, मोदी साहब को फुर्सत नहीं रहती, इंडिया को कभी विजिट करने भी आ जाते हैं उन्होंने। ये हाल रहा तो अब, अब जैसा कुरैशी साहब और और सादिक साहब दोनों बोल रहे थे, Shivajinagar कॉन्स्टिट्यूंसी में एंड एवरी कॉन्स्टिट्यूंसी में it will not be Muslims versus B J P, it will be versus communal uh, B J P versus secular India,
hmm
Yes yes.
constitutional India, India that is alive. ये होगा। Shivajinagar में भी आप तमिल की तादाद कितनी है? सेवेंटी फाइव परसेंट है। मैं आपको एक बात है बोलता हूँ, कावेरी का इश्यू होगा, रॉयट्स होंगे, तो क्या इनको बीजेपी बचाएगी? यही बीजेपी है जो जल्लीकट्टू को तमिलनाडु में इम्पोज करने गई थी, यही बीजेपी है जो हिंदी को इम्पोज करने गई थी। ये लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी को टॉलरेट नहीं कर सकते, ये कल्चरल डाइवर्सिटी को टॉलरेट नहीं कर सकते। ये लोग आर्यनाइजेशन करना चाहते हैं साउथ इंडिया को। क्या ये लोग ख्वाब देख रहे हैं कि तमिल इनको देंगे? तमिल सबसे उम्दा और चालाक कौम है, इनको ये दरवाजा और लोटा दे के भेजेंगे वापस, चाहे कुछ भी हो, श्रवण हो या कोई भी हो, उनको थ्रेट है।
हम्म
अगर कल कावेरी में फिर प्रॉब्लम हो गया, पानी रिलीज का प्रॉब्लम हो गया, तो बीजेपी इनको साथ नहीं देगी, क्योंकि उनका पॉलिटिकल इंटरेस्ट ही नहीं है तमिलनाडु में।
हम्म हम्म
क्या इंटरेस्ट है उनको? नहीं है ही नहीं तमिलनाडु में वो। देयरफॉर उनके लिए भी मेरी विनती है, और मैं देने की भी जरूरत नहीं है, वो लोग सब चालाक हैं, पैसे लेंगे या जो भी है पॉलिटिक्स में होगा सो होगा, लेकिन पॉलिटिकल इंटरेस्ट इवन तमिलनाडु के भी जो Karnataka में है, आपके जिंदगियों को, आपके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है तो आप है या नहीं, कांग्रेस पार्टी है। और मैं आपको मैं चश्मदीद गवाह हूं, जब भी रॉयट्स में है कांग्रेस पार्टी हमेशा आके तमिल हमारे तमिल भाइयों को प्रोटेक्शन दी है। वक्त आ गया है, एक यंग डायनामिक लीडर खड़ के है, चेंज चाहिए ना, तो है ना चेंज, तो इसको आप वोट देके इनको जिताइए। ये बात श्रवण की नहीं है या बेग साहब की नहीं है, ये इंडिया के वैल्यूज, कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज को थ्रेट में है, इंडिया के माइनॉरिटीज थ्रेट में है, हर चीज इकोनॉमी थ्रेट में है, सोशल फैब्रिक थ्रेट में है, आपके खाना पीना थ्रेट में है, तो आप उसको वोट कैसे दे सकते हैं आप?
जी
तो ये इस ये ये जो फिफ्टीन जैसे कुरैशी साहब बोल रहे थे, अली बाबा ये चोर, ये जो सत्रह चोर जाके ये तख्ता, इतने गंदे गलीज़ सियासतदान अपने लिए अपने जोबा भरने के लिए गवर्नमेंट को गिरा के गए हैं, इनको लोग सबक जरूर सिखाएंगे।
जी। क्या कहते हैं लास्ट में?
जी साहब, ये इसका नतीजा ये आवाम सिखाएगी, आवाम सिखाएगी, हाँ बिल्कुल आवाम सिखाएगी।
हम सिखाएंगे जी, इस बार पता चलेगा।
क्योंकि आज जो जो ट्रेंड दिखाई दे रहा है, जो शुमाली Karnataka में जो हो रहा है, जो ये अक्लमंद लोग और देहाती लोग, ये गरीब लोग, ये समझ गए हैं।
हम्म हम्म हम्म
बाढ़ आ गई, गांव बर्बाद हो रहे हैं, कट्टे टूट रहे हैं, तालाब और डैम टूट रहे हैं। ये लोग बॉम्बे दिल्ली में जाके seven star five star hotel मजा कर लेके बैठे उनके नुमाइंदे।
हम्म
यहाँ मुसीबत हो रही है, सब यहाँ उनकी ज़िंदगी इतनी बर्बाद हो रही है, मगर उनके जो मुंतखब जो इंतखाब ये इलेक्शन में जीत के नुमाइंदे गए, they are enjoying there.
हम्म हम्म
तो ये लोगों को समझ में आ गई है ये बात। हम यहाँ मर रहे थे, तुम्हें कहाँ गए थे, तुम्हें यहाँ करने गए थे, तुमने हमना ख्याल नहीं, बाहर आ गया तुम्हारे वोट आएगी बात आप पूछने क्या कर पूछ के ज़रा लोग देहाती लोग पूछे उनको जी।
जी अच्छा,
तो really I think definitely there will be change, there will change होता
change होगा,
तो Rizwan Arshad is representing a constitutional India, secular India.
है। और
Hmm
B J P is representing a communal divisive India. अरे पार्लियामेंट में बेशरम कहेंगे, पार्लियामेंट में साध्वी प्रज्ञा खुलेआम देशभक्त गोडसे को बोलती है, तो क्या you want that B J P to rule you?
Exactly.
Mahatma Gandhi apostle of truth, जो हमने इंडिपेंडेंस ला के दिए, आप उनको आप उनको नीचा दिखा रहे हैं। You want that party? Annadurai, M G R, Jayalalithaa, ये लोग गांधी के भक्त हैं। तमिल भाई को ये जानना चाहिए। आज उनकी महात्मा गांधी की डेसिक्रेशन हो रही है, तौहीन हो रही है, आप उनको लाना चाहेंगे मेरे तमिल भाइयों? ये वक्त है, इनको भेजे घर और इंडिया को बचाइए।
Right.
क्या कहते हैं?
हर एक के ऊपर इंक्वायरी चली I M A का।
हम्म
रोशन बेग को के को छोड़े? रोशन बेग चार सौ करोड़ का धब्बा लगे के बाद उसे तो इंक्वायरी चलना था ना।
हम्म
ई डी बुलाई नहीं गया, सी बी आई बुलाई नहीं गया, तो क्या मकसद था? उसे अरेस्ट कर को लग जाना था। तो क्या है, हाई कमांड इनका ने पैसे ले लिए। किसके ने? सुनने में आया कि करोड़ों का घोटाला चल को है, हमेशा को कहते कि करोड़ देखा है को सुनने में आया। तो इसे रोशन बेग को छूट छोड़ी। तो हमारे माँ भाना घरा में कामा करने वाले I M A में पैसे डाल को बर्बाद हो गए हैं। ऐसे शख्स को छोड़ने को फिर उसके ज़रिए से बी जे पी को तुम्हें मजबूत करे तो इनके पैसे आती हैं क्या, वो सोचो पहले।
हम्म
हरगिज नहीं आते।
इनके पैसे आती हैं, वो डेड हो जाते हैं पैसे पूरे। आज तक उन्होंने सही कोई काम नहीं करे बी जे पी वालों ने। बी जे पी वालों ने देश में नुकसान उठाने का ज़रिया दिखा कर ही, मगर आमदनी का ज़रिया कुछ भी नहीं दिखा है। आज भी कई नौजवान बेकार पड़ी। जब एक प्राइम मिनिस्टर बोलता है कि डिग्री लेके ही सुनो तो ये पकौड़े बेचे को उन्हें प्राइम मिनिस्टर बोलने के लायक का उन्हें।
ये हालत है। तो बीजेपी अपनी सीट के वास्ते मरने की पार्टी है और उन्हें कुछ देश को करने की पार्टी नहीं। आज बीजेपी को लेंगे तो तमिल भाइयाँ क्या, हर एक भाइयाँ भी नुकसान उठाने वाले हैं।
हम्म।
आज शरियार भाई बोले कावेरी का इशू क्या बीजेपी वाले साल करती वो नहीं करते, लड़ने छोड़ती।
हरगिज़ नहीं करते।
कन्नड़ा और तमिलियंस को लड़ा को तमाशा देखने वाले,
साहब मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ, जलीकट्टू का तमिलनाडु की शान, वो उसे निकालने बैठ गए थे ना ने।
हाँ निकालने बैठे थे। तो इन्हों ये हर मजहब के आदमियों को लड़वा कर तमाशा देखने वाले, इन्हों ज़िंदगी में कोई अच्छा काम करे नहीं, करते नहीं। इनसे तो हर कौम होशियार होना, इसे ख़त्म करना।
सही बात,
देखो कांग्रेस की मैं तारीफ़ नहीं कर रहा हूँ मैं, लेकिन आज तक भी कांग्रेस से थोड़ा बहुत नुकसान हुआ है, नहीं हुआ नहीं, लेकिन इतना नुकसान नहीं हुआ।
हम्म।
और कांग्रेस कुछ कर कर है। सिद्धरामैया की हुकूमत को हमें शान से तारीफ़ करना। आज गरीबों को चावल मिलने के वास्ते रास्ता बनाने वाला सिद्धरामैया, आज ये कुछ सात के जी चावल देना को अनाउंस कराया कौन? सिद्धरामैया कराया। आज वो तुम्हें दे रही येडियूरप्पा हुकूमत तीन के जी दे रही है, कहते है दो के जी गेहूँ दे रही है, कहते है। ये हालत है आज भी। तो कांग्रेस से फ़ायदा होकर नुकसान हुआ नहीं अवाम को, कुछ उनमें झगड़े रहेंगे वो अलग बात, लेकिन देश के वास्ते अच्छा करें।
हम्म।
मनमोहन सिंह क्या करें, आज भी उनको हर आदमी चाहता है मनमोहन सिंह को, प्राइम मिनिस्टर मोदी को चाहता है। इसके बारे में अंदाज़ा लगाना हमें हमें चुपके हिंदुत्व इसके उसके ऊपर जाको दीवाने हो को वोट हमारा ज़ाय नहीं करने का है।
जी।
लेकिन मैं क्या बोल रहा हूँ, ओपन बोल रहा हूँ, कांग्रेस को वोट देकर जिताइए। जो ये इंडिपेंडेंट हो, थोड़े बहुत इंडिपेंडेंट खड़े हुए रोशन बेग के अंडर में, वो तो भाड़े के तटवा ही, मगर अब जो दूसरे खड़ करें उनको आजीज़ाना गुजारिश करता हूँ कि अपना वोट ज़ाय करने न को दो, कांग्रेस को सपोर्ट कर को कांग्रेस को लाओ, एक मुसलमान की सीट बचाओ।
जी।
को मैं दावत दे रहा हूँ पूरे
एक दो बात बोलता हूँ फरहान साहब, एक तो अनएम्प्लॉयमेंट का, एक दूसरा हिंदुत्व का बोलता हूँ। जैसा हमारे <clears throat> सदर भाई बोले, अनएम्प्लॉयमेंट सॉल्व करने के लिए एजुकेटेड क्लास को पकौड़े बेचो, चाय बेचो।
हम्म।
हम्म
जो ऑलरेडी पकौड़े चाय बेच रही हैं उनका उनका हक मारे जैसा हुआ है ना क्या?
वैलिड पॉइंट।
हम्म
<laughs>
उन्होंने कहाँ जान, they become unemployed. अगर वो जाके उनके बाजू दुकान में जा रहे, लेटेस्ट ऑटो रिक्शा की वैन रख ले को पूरा मॉडर्नाइज तरीके से वो पकौड़े बज्जी तलो बोले तो पाम फुटपाथ पर बैठ कर बेचारी और बेचारा फाका कशी बच्चों के सब बच्चों को फुटपाथ पर सुला ले क्या कर, उन्होंने कहाँ जाना, उनका अनएम्प्लॉयमेंट और और याद होता नहीं क्या?
Right right
हम्म।
ये एक एम्प्लॉयमेंट सॉल्व करने का आइडिया दे दिए और एम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट क्रिएट होगा उधर।
करेक्ट।
ये हालत है।
उनको क्या बोलते हैं, उनको क्या बोलते हैं, तुम्हें चिक्कड़ जो उठाने जाओ बोलते हैं क्या उनको?
हाँ।
पकड़ तुम ग्रेजुएट पकड़ बेचते हैं, चाय बेचते हैं, तुम्हें जाको चरने में चिक्कड़ उठा बोलते हैं, उठाएंगे उन्हें जाको।
हम्म
अब चिरने में चिक्कड़ उठा उन्होंने कहाँ जाना,
हम्म।
जी
Correct.
मर जाओ तुम्हें बोलना क्या उनको,
Cascading effect.
हम्म
चलेगा। और नेक्स्ट हिंदुत्व साहब,
जी
हिंदुस्तान के तारीख में जब से हिंदुस्तान का आगाज़ हुआ, जब से आज़ाद हुआ, उसके पहले से लीजिए, चंद्रगुप्ता मौर्य, अशोका चक्रवर्ती के ज़माने में, और चोड़ास, यादवास, द्वारसमुदास, ये सभी डायनास्टीज थे ना।
हम्म हम्म
और उसके बाद भी बहुत से हुक्मरान आए हिंदुस्तान के अंदर, अंग्रेज़ भी आए और हमारे सेकुलर हिंदू बादशाह भी आए, अच्छे अच्छे बादशाह आए। शिवाजी महाराज भी थे, रानी चन्नम्मा थे, और रानी लक्ष्मीबाई थे, और मुगलिया सल्तनत थे, सब आए। इसके बाद कई हिंदू हुक्मरान आए, उन्होंने कभी अपने प्रोसीडिंग्स में हिंदुत्व का जिक्र नहीं करे, कहीं भी नहीं है। अब महाभारत में भी देखिए, अब हिंदुत्व का जिक्र नहीं है। रामायण में भी क्या हिंदू हिंदुत्व का जिक्र नहीं है। अब इसके समय, इसके पहले भी कई प्राइम मिनिस्टर आए गए, हमारे आन जहानी वाजपेयी साहब भी थे, वो भी कभी उनके अपने ज़बान से हिंदुत्व का लिए क्या?
हम्म
ये कौन फैशन
ये कैसा स्पेशल है क्या ये, ये हिंदुत्व क्या है उसको? ये ये वोट बटोरने का एक तरीका है।
Right.
तरीका,
ठीक है।
सो फरहान साहब, अ, ये एनालिसिस मैं बहुत दिनों से कर रहा था कि अगर से बीजेपी को कांग्रेस जैसी बड़ी पार्टी को हराना था सेवेंटी इयर्स की, तो they wanted some very strong point, तो that's why they got Hindutva.
लास्ट में आप क्या बोलते हैं? जी। हम्म हम्म
ठीक है, first thing. Second thing, B J P is not anti Muslim, it is anti Hindu, क्योंकि हिंदूज को बेवकूफ़ बनाए एक, ठीक है, उनको actually it is anti Hindu, Muslims all became united, we are becoming strong.
Yes, very true. Yes,
ठीक है, सेकंड पॉइंट, हिंदूज को पता भी नहीं चल रहा है कि उनके जॉब्स चले गए, उनके पैसे चले गए, इतना प्रॉब्लम है इनको, बट स्टिल सिर्फ फेथ को लेके, राम को लेके, राम मंदिर को लेके, हिंदुत्व के लेके, they are building, they just wanted a reason to defeat Congress, and B J P is a small party.
सब चले गए।
I agree with you.
This only reason they took, they fooled Hindus. इतने अस्सी परसेंट हिंदूज की भावनाओं के साथ खेल के they just came to power. This is it, nothing much is about B J P.
I I would like to come.
Yes,
ये जो सादिक बोले हैं, this is a point that Hindu सोचना पड़ेगा। सबसे बड़े उल्लू ही बने हैं
yes, they have to.
हम्म
Exactly
कि ये आप आप हिंदू आप हिंदुस्तान को अपना देश मानते हैं तो आपके देश को ही बर्बाद कर रहे हैं वो। अब तो जाग जाइए।
exactly. तो now Farhan साहब, the point is, अगर से ये दोनों कौम के बीच में लड़ाई डाल दिए, चलिए, तो हम सब अमन से जी रहे थे।
ji हम्म
अब डेंजर किसको है? दोनों कौम को है, हिंदूज को भी है जितना मुस्लिम्स को है।
हम्म
देश कुछ है।
You can you can not control hundred and hundred and thirty crore people with police and army.
hmm
लोगों को एक्चुअली अपने बीच में they should have understanding. How who how will they protect so many Hindus if at all Muslims have enmity?
Hmm
How will they protect Muslims have Hindus? ये प्रॉब्लम किया क्रिएट किसने किया था? Just for the power, just because they wanted to defeat Congress, which is a big party, they used Hindus as a tool. I have sympathy towards Hindus actually.
ठीक है,
मुझे बहुत अफसोस होता है इनकी मासूमियत पे।
यही ना, Palampur Palampur resolution was exactly that, you know, dividing Hindus and Muslims and coming to power.
Yes, exactly.
But Hindus and Muslims are peace loving people. We are all Hindustanis.
We are def- we, I have so many friends who are Hindus and they are amazing people.
We will teach them a lesson. Sadiq, together uh, we Indians will teach them a lesson.
Yes. Yes. So definitely इस Elections में Hindus भी एंटी B J P रहेंगे, I am very sure about it.
ठीक है। तो आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया इस पे रोशनी डालने के लिए। और मैं अपने व्यूअर्स से बोलूँगा कि मुझे तो बहुत नॉलेज मिले और आप लोग कितना इसे सीखते हैं और कैसे सोच समझ के वोट देते हैं दीजिए। और बात एक बता दूं मैं, ये जो सर्वे आपको दिया हूँ, इलेक्शन होने दीजिए, आपको पता चलेगा ये सर्वे कितना सही है। Thank you so much watching Indian Media Book.